हाँ हेलो। अठारह सौ उनतीस में क्या हुआ? अठारह सौ उनतीस में हमारा विलियम बेंटिंक साहब ने भारत में स्त्री प्रथा पर रोक लगा दी। इस कार्य की भूमिका में राजा राम मोहन राय की प्रमुख भूमिका था। लेकिन अभी क्या है, पत्नी लूट के चल जाता है, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। और उस समय देखिए क्या होता था कि पति मरा, पत्नी भी कूद गई आगिन पर। अभी कुछ नहीं, पति मरा तो पत्नी भी अपना दिशा, नया दिशा खोजने लगता है, पति भी काम करता है। चलिए आते हैं ब्रह्म साम्राज्य, ब्रह्म ब्रह्म समाज। ब्रह्म समाज का संस्थापक राजा राम मोहन राय थे। इन्होंने 20 अगस्त 1828 में ब्रह्म साम्राज्य की स्थापना की। ब्रह्म समाज आंदोलन का मुख्य सिद्धांत क्या है? ईश्वर एक है। राजा राम मोहन की जीवनी हाँ देखिए ये स्टाम्प है, स्टाम्प है। राजा राम मोहन राय एक प्रसिद्ध समाज सुधारक थे, आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में जाना जाता है। अब देखिए भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में ना एक चीज आए अठारह में, कौन आए हमारे? केशव चंद्र सेन आए। अठारह सौ चौसठ ईस्वी में कौन आए? केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से श्री धरलू नायडू ने मद्रास के वेद समाज की स्थापना की। ब्रह्म समाज का नेतृत्व राजा राम मोहन राय के पश्चात देवेंद्रनाथ टैगोर ने संभाला। इसके बाद केशव चंद्र सेन ने संभाला। भारत के प्रसिद्ध दार्शनिक कौन है? धार्मिक उपदेशक, समाज सुधारक, ब्रह्म भारतीय ब्रह्म समाज केशव चंद्र सेन जी है। ये कौन है? केशव चंद्र सेन जी है। प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में केशव चंद्र सेन ने संभाला। प्रार्थना समाज कौन है? केशव चंद्र सेन से। और ब्रह्म समाज का नेतृत्व राजा राम मोहन राय के पश्चात देवेंद्रनाथ टैगोर ने संभाला। इसके बाद केशव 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 चंद्र सेन ने संभाला। और प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? अठारह सौ सड़सठ में केशव चंद्र सेन ने संभाला था। आगे आते हैं प्रार्थना समाज, ये कौन है? प्रार्थना समाज केशव चंद्र सेन जी है। प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में केशव चंद्र सेन के सहयोग से डॉक्टर आत्माराम पंडु आत्माराम पांडुरंगा ने बम्बई में की थी। किसके सहयोग से? प्रार्थना समाज के अठारह सौ सड़सठ में किसके सहयोग? केशव चंद्र सेन के सहयोग से डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग बम्बई में की थी। केशव चंद्र सेन किया था। अब बम्बई में कौन किया था? आत्माराम पांडुरंगा बम्बई में की थी केशव चंद्र। बरहम ये देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें ये पक्का आएगा। एम आई यही है क्योंकि इतना पढ़ लेंगे कुछ नहीं आएगा, जो चीज आएगा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन ज़्यादा आता है। देखिए आइए देखते हैं अठारह सौ चौसठ ईस्वी में केशव चंद्र सेन ने महारा प्रेरणा से, केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से श्री के धरलू नायडू ने मद्रास में वेद समाज की स्थापना की। ब्रह्म साम्राज्य का नेतृत्व राजा राम मोहन राय के पश्चात देवेंद्रनाथ टैगोर के ने संभाला। इसके बाद केशव चंद्र सेन ने संभाला। ब्रह्म ब्रह्म साम्राज्य का नेतृत्व कौन किया था? राजा राम मोहन राय ने। इसके पश्चात देवेंद्रनाथ टैगोर, इसके पश्चात केशव चंद्र सेन। हाँ, इसके बाद कौन साम्राज्य आया? प्रार्थना समाज अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में केशव चंद्र सेन ने किया था। लेकिन बट बम्बई में किसने किया था? केशव चंद्र केशव चंद्र सेन के सहयोग से आत्माराम पांडुरंगा आत्माराम पांडुरंगा अठारह सौ सड़सठ में ही दोनों में हुआ है। अठारह सौ सड़सठ में दोनों जगह चला है। आगे आते हैं। अठारह सौ सत्तर ईस्वी में महादेव रानाडे पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना की। महाराष्ट्र का सुकरात किसको कहा गया है? महादेव रानाडे को कहा गया है। पश्चिमी भारत के संस्कृति पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है। आगे आते हैं, क्या है आगे? महादेव रानाडे ने अठारह सौ चौरासी ईस्वी में दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना की, जो बाद में पूना फर्ग्यूसन कॉलेज की के रूप में प्रसिद्ध हुआ। महादेव रानाडे जो जी जो जी है, अठारह सौ चौरासी ईस्वी में दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना की, जो बाद में पूना फर्ग्यूसन कॉलेज के रूप में प्रसिद्ध हुआ। भारतीय संस्था थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना विदेश में विदेशी नागरिकों द्वारा हुई। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मैडम ब्लावट्स्की एवं कर्नल अल्काट के न्यूयॉर्क में की। मैडम ब्लावट्स्की और कर्नल अल्काट ने की। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुई? अठारह सौ सत्तावन में हुई। मैडम ब्लावट्स्की और कर्नल अल्काट कहाँ की? न्यूयॉर्क में की। न्यूयॉर्क कहाँ पर है? अमेरिका में न्यूयॉर्क स्थित है। स्वामी दयानंद सरस्वती 12 फरवरी अठारह सौ बीस से 30 अक्टूबर अठारह सौ तिरासी। आर्य समाज का संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती थे। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की। आर्य समाज की स्थापना का मुख्य उद्देश्य मुसलमानों को पुनः हिंदू धर्म ग्रहण करने की प्रेरणा देना था। सत्यार्थ प्रकाश के रचयिता स्वामी दयानंद सरस्वती थे। सत्यार्थ प्रकाश के रचयिता कौन थे? स्वामी दयानंद। इसके बचपन का मूल नाम शंकर था। सत्यार्थ प्रकाश का दयानंद सरस्वती थे। दयानंद सरस्वती थे। सत्यार्थ प्रकाश रचयिता स्वामी दयानंद सरस्वती थे। इसके बचपन का नाम क्या था? मूल नाम शंकर था। वेदों की ओर लोटो, वेदों की ओर लोटो का नारा क्या दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया। वेदों की ओर लोटो का नारा स्वामी दयानंद सरस्वती ने। वैलेंटाइन सेरोल अपने अपनी पुस्तक इंडिया अपनी पुस्तक इंडिया अर्नेस्ट में आर्य समाज की आर्य समाज को भारतीय अशांति का जन्मदाता माना गया है। वैलेंटाइन सेरोल को वैलेंटाइन सेरोल ने अपनी पुस्तक India unrest India unrest India unrest India unrest India unrest में आर्य समाज को भारतीय अशांति का जन्मदाता। स्वराज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग दयानंद ने किया था। स्वराज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? दयानंद ने किया था। स्वामी विवेकानंद का मुख्य शिष्य शिष्या सिस्टर निवेदिता थी। स्वामी विवेकानंद की मुख्य शिष्या क्या था? सिस्टर निवेदिता था। वास्तव में भारतवर्ष की एकता इसकी विभिन्नताओं में निहित है। भारतवर्ष की एकता किसमें है? विभिन्नताओं में निहित है। हिंदू।